So hello everyone and welcome to this video. So आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं what are the safe scores for CUET UG 2025। देखो आप सभी बच्चे CUET UG 2025 की तैयारी कर रहे होंगे और जो टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं लाइक Delhi University, BHU, JNU और भी जो टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी और स्टेट यूनिवर्सिटीज़ आती है वहाँ से अपना जो ग्रेजुएशन का जो कोर्स है उसको परस्यू करना चाहते होंगे। आप सभी CUET UG की preparation कर रहे हैं। देखो किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए उसके लिए दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। पहली तो आपकी जो EXAM PATTERN और जो preparation है वही आपकी आ जाती है कि आपको EXAM PATTERN पता है और आपको कितना पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, उसकी preparation जो strategy होती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उससे भी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जो सेकंड फैक्टर आता है वो आपका आ जाता है आपका गोल, मीन्स आपका TARGET। अगर कोई भी आपका एग्जाम है उसके लिए आपको कितना पढ़ना है, आपके सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने हैं। अब फॉर एग्जाम्पल आपके पास TARGET score है कि मेरे को 800 मार्क्स में से मेरे को इतने मार्क्स लेके आने हैं ताकि मैं इस कोर्स को इस अपने ड्रीम कॉलेज से परस्यू कर सकूं। तो अगर आपको वो TARGET score पता होगा तो आप अपनी जो preparation है उसको मतलब कि स्ट्रेटेजिकली क्या कर पाओगे, प्लान कर पाओगे। अगर मेरे पास ये थ्री सब्जेक्ट है तो मैं दो सब्जेक्ट में इतने मार्क्स लेके आ पा रहा हूँ, मैं आसानी से इन सब्जेक्ट को पढ़ लेता हूँ, तो मेरे को थर्ड सब्जेक्ट में कितना मेरे को टाइम देना होगा, कितना मेरे को स्कोर ध्यान से पढ़ना होगा ताकि जो ये मेरा TARGET score है इसको मैं अचीव कर सकूँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और ये सेफ स्कोर्स, ये जो TARGET score है मतलब डिफरेंट यूनिवर्सिटीज और डिफरेंट कोर्सेज साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के लिए ये आपको पता होने चाहिए। सभी यूनिवर्सिटीज के लिए, सभी कोर्सेज के लिए एंड सभी कैटेगरीज के लिए जो SAFE SCORE रहने वाला है फॉर CUET UG 2025 वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। काफी हेल्पफुल ये आपके लिए सारी चीजें रहने वाली है। बाकी कैसे आप स्कोर को मतलब कि ये जो मैं आपको TARGET score बताऊंगा इसको आप अचीव कर सकते हो, क्योंकि अभी आपके पास ऑन अराउंड सिक्स मंथ का टाइम अभी आता है। CUET UG का 2025 का जो आपका एग्जाम होगा वो मई के मंथ में होगा, तो अभी आपके पास ऑन अराउंड सिक्स मंथ का टाइम आता है। तो ये टाइम काफी मतलब कि इतना इतना टाइम आपके लिए काफ़ी है। अगर अभी तक भी आपने कुछ भी स्टार्ट नहीं किया और अभी भी अगर आप अच्छे से स्टार्ट करते हो, रोज अच्छे से preparation करते हो, अपना TARGET score को दिमाग में रख के preparation करते हो, तो आप मई के एंड तक मींस जब आपका एग्जाम होगा उससे पहले आप अपना जो सारा syllabus है उसको भी अच्छे से कवर कर लोगे, साथ ही साथ आपका जो ये TARGET score है इसको भी अच्छे से अचीव कर लोगे। मॉक टेस्ट की कैसे प्रैक्टिस करनी है, कैसे EXAM PATTERN रहता है, कैसे आपकी जो पूरा syllabus है, मतलब पूरी जो सारी चीज़ें उनकी जो प्लेलिस्ट है वो आपको मतलब कि उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन वो वीडियोज़ हैं वो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम चेकआउट करते हैं क्या आपका SAFE SCORE रहने वाला है फॉर CUET UG 2025। सो शुरू करते हैं। So hello everyone, my name is Gaurav, I hope you are doing well. So checkout करते हैं अपना safe scores for different universities category wise and courses wise. देखो बेसिकली हम जो आपका Delhi University, जो आपका JNU, आपका और BHU, ये टॉप थ्री आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज आ जाती है, इनके लिए हम अपना जो SAFE SCORE है वो चेकआउट करने वाले हैं। अगर आप जो इनका SAFE SCORE है इसको ये TARGET score लेके चलते हो, वैसे जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स है इन टाइप की जो यूनिवर्सिटीज है लाइक आपकी Delhi University हो गया, लाइक आपका बीएचयू हो गया, जेएनयू हो गया, इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट करते हैं क्योंकि ये टॉप सेंट्रल और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ आती हैं। बाकी आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट कर रहे हो, आप अगर आप अब मिनिमम इतना स्कोर कर ले तो आपको मतलब कि एक अच्छी खासी यूनिवर्सिटी और साथ साथ आप, अपना जो कोर्स है वो मिल जरूर जाएगा। बाकी आप किस यूनिवर्सिटी और किस कोर्स को टारगेट कर रहे हो उसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपकी जो यूनिवर्सिटी है, आपका जो कोर्स है उससे रिलेटेड भी पर्टिकुलर आपका जो SAFE SCORE रहने वाला है पर्टिकुलर किसी यूनिवर्सिटीज़ के लिए, वो भी मैं आपको बता दूंगा। बाकी आपका जो भी डाउट आता है उसको भी कमेंट बॉक्स में लिख देना। चलो शुरू करते हैं। यहाँ पर हमारे पास चीज आती आती है safe score for CUET UG 2025 और हम सबसे पहले चेकआउट करने वाले हैं फॉर Delhi University, क्योंकि मैक्सिमम बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो Delhi University को टारगेट करते हैं। बेसिकली Delhi University में आपके थ्री कैंपस आते हैं, north campus, south campus, off campus. North campus के लिए आपको सबसे ज़्यादा स्कोर करना होता है और फिर आपको साउथ कैंपस के लिए और ऑफ कैंपस में आपका अगर थोड़ा कम स्कोर भी है तो काफ़ी अच्छे ऐसे वहाँ पर कॉलेज आ जाते हैं, वहाँ पर उनको आपको एडमिशन मिल जाएगा। बाकी अभी आप अपना टॉप नॉर्थ कैंपस को टारगेट करके चलो, तब आपका बाद बाद में जब आपका एग्जाम हो जाएगा, जितना आपका स्कोर आएगा उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा आपके लिए बेस्ट कॉलेज और कोर्स रहने वाला है। बाकी मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई हुई है Delhi University में एडमिशन लेने के लिए। चलो देखो, Delhi University में सबसे पहले हम चेकआउट करते हैं फॉर साइंस ग्रुप। देखो अगर आप साइंस ग्रुप मतलब कि साइंस के जो कोर्सेज हैं लाइक बीएससी के जो भी कोर्सेज हो गए वहां पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपका जो स्कोर काउंट होता है वो सिक्स हंड्रेड में से काउंट होता है। मीन्स आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ इन तीन सब्जेक्ट का एग्जाम देना होता है, साथ साथ आपको इंग्लिश का भी एग्जाम देना होता है। देखो Delhi University के किसी भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हो तो वहां पर आपको इंग्लिश का तो एग्जाम देना ही होगा, बस उसके जो मार्क्स होते हैं वो साइंस कोर्सेज के लिए काउंट नहीं होते। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फॉर मैथ्स ग्रुप। अगर आप मैथ्स ग्रुप को टारगेट कर रहे हैं, means physics honours, chemistry honours, math और मैथ्स ऑनर्स और या फिर इन प्रोग्राम जो कोर्सेज होते हैं, अगर जो मैथ्स वाले कोर्सेज हैं उनको टारगेट कर रहे हैं तो आप मिनिमम अपना टू थर्टी प्लस अपना स्कोर लेके चलना। मीन्स ये आपका TARGET score है, इतना अगर इससे प्लस आप स्कोर कर लोगे तो Delhi University में आपको एडमिशन मिल जाएगा, Delhi University में मिल जाएगा। ध्यान रखना जो टॉप कॉलेजेस हैं, जो टॉप कोर्सेज हैं उनके लिए आपको मिनिमम सिक्स हंड्रेड में से फाइव ट्वेंटी, फाइव थर्टी प्लस करके स्कोर चलना होगा। बाकी ये टू थर्टी मैंने आपको एक TARGET बता दिया कि इससे तो ज्यादा आपको रखना ही होगा, इससे कम रहेगा तो आप मतलब एक डेंजर जोन में चले जाओगे। ये ऑनर्स कोर्स के लिए अगर आप प्रोग्राम कोर्स को टारगेट कर रहे हो तो टू हंड्रेड टेन प्लस आपको स्कोर करके चलना होगा। आपके जो मॉक टेस्ट है, आप जब अपना प्रिपरेशन करोगे तो अपनी प्रिपरेशन को इस हिसाब से लेके चलना। वैसे मैंने सेपरेट वीडियोस बनाई हुई है और आगे में भी बनाने वाला हूं कि कैसे आप अपना जो TARGET score है, अपने जो मॉक टेस्ट है, अपना जो SAFE SCORE है उसको अचीव कर सकते हो। ऐसी हम बात करते हैं बायो ग्रुप के लिए, तो बायो ग्रुप में देखो आपका जो कट ऑफ रहती है वो काफी हाई रहती है, आपको 400 प्लस मिनिमम स्कोर करके चलना होगा क्योंकि बायो के जो कोर्सेज है वो Delhi University में उनकी जो नंबर ऑफ सीट्स है वो बहुत कम आती है। ऐसी जो लाइफ साइंस के कोर्स है उसमें आप 300 प्लस स्कोर कर लेते हो तो आप एक सेफ जोन में आ जाओगे, आपको कोई ना कोई कॉलेज यहाँ पर Delhi University में ऑन अराउंड 90 प्लस कॉलेज आ जाते हैं, वहां पर आपको मिल जाएगा। बाकी मैंने आपको बता दिया, स्टार्टिंग में मैं आपको बता देता हूं नॉर्थ कैंपस के लिए तो आपको मिनिमम जो भी आपका 600 है उसमें से 520 30 प्लस करके स्कोर चलना होगा।
ऐसी हम बात कर लेते हैं जैसे साइंस में कुछ स्पेशल ग्रुप आ जाते हैं, जैसे मैथ्स का जो बीएससी ऑनर्स मैथ्स हो गया, स्टैट्स हो गया और सीएस हो गया, इनकी जो कट ऑफ है वो अलग से बनती है। इनकी कट ऑफ बनती है आपकी 800 मार्क्स में से। सो मैथ्स के लिए 660, स्टैट्स के लिए 620 और सीएस के लिए 500, इतने मिनिमम आपको स्कोर करके चलना होगा। ये मिनिमम स्कोर है, इससे प्लस ही आपको स्कोर करना होगा और टॉप कॉलेज और कोर्स के लिए तो आपको इनसे ज़्यादा ही रखना होगा। बाकी मैं आपको थोड़ा कैटेगरी वाइज आइडिया दे देता हूँ। देखो अगर आप ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आ जाते हो तो ये सब जो मैंने स्कोर लिख रखा है ये यूआर कैटेगरी में जनरल कैटेगरी के लिख रखा है, तो इनमें से आप अपना फाइव टू टेन मार्क्स कम कर सकते हो अगर आप नॉर्थ कैंपस को टारगेट कर रहे हो। अगर आप साउथ कैंपस को टारगेट कर रहे हो तो five ten to fifteen marks कम कर सकते हो, और अगर आप ऑफ कैंपस को टारगेट कर रहे हो तो टू ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव जो मार्क्स हैं उनको मतलब कि कम करके चल सकते हो। बाकी टॉप कॉलेज और टॉप कोर्स के लिए जैसे बेसिकली नॉर्थ कैंपस में आपका बीकॉम ऑनर्स हो गया, आपका बीए पॉलिटिकल साइंस हो गया, वो मैं आपको आगे बताऊंगा टॉप कॉलेज एंड कोर्सेज कौन से रहने वाले, उनके लिए तो जो कट ऑफ है वो ऑलमोस्ट जनरल और जो ईडब्ल्यूएस है और जो आपका ओबीसी है उनके लिए ऑलमोस्ट दो तीन नंबर का ही गैप रहता है। बाकी एस सी एस टी के लिए मतलब नॉर्थ कैंपस में दस से बीस नंबर का गैप लेके चल सकते हो, जो मैं आपको सारे मार्क्स बता रहा हूँ, और साउथ कैंपस में थर्टी मार्क्स का और ऑफ कैंपस में चालीस से पचास, और एस टी के लिए तो इवन आप हंड्रेड मार्क्स का भी गैप लेके चल सकते हो। और एससी के लिए कुछ कैटेगरी, कुछ कोर्सेज और कुछ कॉलेज में आप 50 से 70 मार्क्स का भी गैप लेके चल सकते हो। डिपेंड करता है कि जो आपका कोर्स है वो कितना डिमांडेड है। अगर उसके काफ़ी हाई डिमांड में काफ़ी मतलब कि एक फेमस कोर्स है वो और ऑफ मतलब कि मेन कैंपस से आप कर रहे हो तो आपकी जो कट ऑफ है वो हाई रहेगी, और जो अगर आपका ऑफ कैंपस से है और नॉर्मल सा ही कोर्स है तो उसकी कट ऑफ काफ़ी डाउन जाती है। चलो ऐसे आपका बीटेक का कोर्स आता है। देखो बीटेक की इतनी ज़्यादा सीट्स नहीं है आपका ड्यू में, तो कट ऑफ भी हाई रहती है। मिनिमम आपको 520 प्लस स्कोर करके चलना होगा, ये मिनिमम स्कोर है, इससे हाई करोगे तभी आपके चांस रहेंगे एडमिशन के लिए। ये पूरा आपका आ जाता है साइंस ग्रुप के लिए, और जो मैंने कैटेगरी वाइज बताया ये पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी पे ही लगता है। चलो आगे बात करते हैं हम कॉमर्स ग्रुप के लिए। तो कॉमर्स की जो कट ऑफ बनती है वो आपकी एट मार्क्स में से बनती है। तो अगर आप बी कॉम ऑनर्स को टारगेट कर रहे हो तो मिनिमम आपको सिक्स प्लस आपको स्कोर करके चलना होगा, तभी आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के किसी कोर्स कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे। और सिक्स प्लस पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए अगर आप नॉर्थ कैंपस से लाइक एसआरसीसी, स्टीफन्स और आपका Hindu college, Miranda house, LSR, इन टाइप के कॉलेज जो टॉप कॉलेज है उनको टारगेट कर रहे हो तो सेवन एट हंड्रेड में से मिनिमम आपको seven fifty, seven sixty, seven seventy plus target करके चलना होगा, तभी आप ये टॉप कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे। ऐसे बीकॉम प्रोग्राम के लिए भी जो कट ऑफ है वो काफी हाई रहती है, six hundred plus all over the Delhi Delhi university, और मिनिमम 720 730 प्लस अगर आप टॉप नॉर्थ कैंपस के कॉलेज टारगेट कर रहे हो तो तो सारे जो कट ऑफ्स है और जो सेव स्कोर है अपने लिए अपना डाउन नोट डाउन इनको कर लेना, वीडियो को मतलब सेव कर लेना, बार बार इस वीडियो को देखते रहना हर मंथ में हर वीक में, ताकि आपको पता चलता रहे मेरे को कितना टारगेट करके चलना है।
अगर हम बात करते हैं आर्ट्स ग्रुप मींस ह्यूमैनिटीज़ स्टूडेंट्स के लिए, तो आपको मतलब कि जो बीए ऑनर्स का जो अगर कोर्स करना चाहते हो तो 800 में से आपको मिनिमम 550 प्लस स्कोर करके चलना होगा और ऐसी प्रोग्राम के लिए 500 प्लस आपको TARGET रखना होगा, तभी आप Delhi University के किसी कोर्स में एडमिशन ले पाओगे। और ये मैं ओवरऑल Delhi University के लिए बता रहा हूँ। और इसमें कुछ ऐसे कोर्सेज आ जाते हैं, लाइक अगर आप BA honours history, BA honours economics और बीए ऑनर्स जियोग्राफी से करना चाहते हो तो ये जो मैंने कट ऑफ बताई है इसमें 60 मार्क्स और ऐड कर ले, क्योंकि इनमें काफ़ी सीट्स और लिमिटेड ही है, बट इसमें जो स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा करते हैं और यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी हाई रहती है। ऐसी political science, philosophy and psychology course भी आपका काफ़ी हाई डिमांडेड कोर्स है Delhi University में, तो कट ऑफ जो है जैसे यहाँ पर मैंने 550 बताई तो 580 आपकी कट ऑफ रहती है, मीन्स आपका SAFE SCORE ये रहने वाला है। तो थोड़ा मैंने आपको सब्जेक्ट वाइज भी, कैटेगरी वाइज भी और आपका जो कोर्सेज है उसके वाइज मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। ये पूरा ओवरऑल Delhi University की जो सेफ स्कोर्स है वो आ जाते हैं। अगर आप 2025 के लिए Delhi University को आप मतलब TARGET कर रहे हैं, उसके टॉप कॉलेज और टॉप कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो ये आपका SAFE SCORE रहने वाला है। बाकी कैसे कैसे आपको सब कुछ करना है, PREPARATION क्या रहने वाली है, क्या आपको मतलब कि किस टाइम पर क्या चीज़ें करनी है, उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आप मेरे से वन ऑन वन भी मतलब कि कॉन्टैक्ट कर सकते हो related to guidance, related to career advice, related to college admission in Delhi University, किसी भी टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में कैसे आपको करना है सब कुछ, उसके लिए मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पर वन ऑन वन भी हेल्प कर दे करूंगा। उसके लिए आप मतलब डिस्क्रिप्शन में जो गूगल फॉर्म है उसको फिल जरूर कर देना। चलो आगे ऐसी हम बात करते हैं फॉर जेएनयू। देखो जेएनयू में आपको मतलब कि काफी वाइड रेंज ऑफ कोर्सेज नहीं मिलेगी इन यूजी कोर्सेज, मतलब अगर आप CUET UG से एग्जाम दे रहे हो तो जेएनयू का हम SAFE SCORE चेक करते हैं फॉर CUET UG 2025। यहाँ पर आपको जीटी प्लस इंग्लिश का आपको एग्जाम देना होता है जिसकी कट ऑफ 450 में से बनती है। और ये आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले लेना कि आपके जो सब्जेक्ट्स है मीन्स ये आपकी सब लैंग्वेजेस है, French, German, Korean, Spanish, Japanese, Russian, Chinese, Pashto और अरेबिक और पर्शियन, ये सब आपकी लैंग्वेज है। और U R, S C, S T, O B C, E W S की जो कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है। तो मिनिमम आपको इतना मतलब कि क्या करके चलना होगा, TARGET करके चलना होगा फॉर 2025 अगर आप जेएनयू में इन कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हो। और ये मतलब मैं मिनिमम बता रहा हूँ, इससे आपको हाई ही रखना होगा तभी आप एडमिशन ले पाओगे, क्योंकि जेएनयू में तो जो सीट्स है वो और ज़्यादा कम है, मींस ऑन अराउंड सभी कोर्सेज में 40-50 सीट्स ही आती है, बट उसकी जो फीस है जेएनयू की और जो पूरा उसका जो कैंपस एरिया वो इतना ज़्यादा अच्छा है, फीस भी इतनी ज़्यादा कम है कि अगर आप इन कोर्सेज में एक बार एडमिशन ले लेते हो तो आपको मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिलेगी। तो ये आपका पूरा कट ऑफ मतलब कि SAFE SCORE का चार्ट आ जाता है फॉर जेएनयू। चलो आगे बात करते हैं हम फॉर बीएचयू। देखो बीएचयू में भी काफ़ी मतलब कि मतलब कि बीएचयू एक काफ़ी बहुत बड़ी और मतलब कि ऑल ओवर अगर आप एशिया देखोगे तो सबसे लार्ज इसका कैंपस आ जाता है, लार्जेस्ट इसका कैंपस आता है। और जो मेन कैंपस है वो भी इंडिया का टॉप थर्ड मतलब कि थर्ड लार्जेस्ट कैंपस आ जाता है। और इसके जो सभी कोर्सेज है काफ़ी वाइड रेंज आपको कोर्स यहाँ पर मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर आपको मतलब कि जो फैकल्टीज मिलेंगी, जो आपका पूरा स्ट्रक्चर मिलेगा वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं बीएचयू के। अगर आप बीएचयू में पर्टिकुलर बीएचयू को टारगेट कर रहे हो, पर्टिकुलर उसके कोर्स को, तो वहाँ पर आपको कितना SAFE SCORE लेके चलना होगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बीए ऑनर्स के लिए, जो आर्ट्स वाला ग्रुप है, तो आपकी कट ऑफ वहाँ पर 450 में से बनती है और ये सब आपके मार्क्स लिखे हुए हैं। जैसे आपका एफएमएनसी आ जाता है, फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट आपका आ जाता है, महाविद्यालय, और ये आपका आ जाता है वीसीएम, वीकेएम, एएमपीजी और डीएवी, मतलब ये सारे इसके कैंपस कैंपस आ जाते हैं। और इसमें जो UR category, EWS, OBC, SC और एसटी, इन सब के लिए मिनिमम आपका SAFE SCORE कितना रहेगा। अगर आप इतना स्कोर कर लेते हो तो आपके काफ़ी हाई चांस रहेंगे कि आपको यहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा, मतलब मिनिमम इतना आपको स्कोर कर, करके चलना होगा। बाकी फर्स्ट कट ऑफ में एडमिशन लेने के लिए तो आपको 99, 98 परसेंटाइल ये एडमिशन मतलब कि इतना स्कोर रखना होगा। ऐसे हम बात करते हैं बीए अपना सोशल साइंस के लिए, तो बीए सोशल साइंस के लिए आपको 450 में से कट ऑफ बनती है और एफएमसी ये सब आपके कैंपस एरिया है, इन सब के लिए कैटेगरी वाइज आपका ये सब SAFE SCORE लिखा हुआ है। और ये जो सारा सेफ SAFE SCORE आता है, ये जो लास्ट थ्री ईयर्स से जो आपका cuet हो रहा है उसमें आपका कितना मतलब कि स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं, नंबर ऑफ एप्लीकेंट, साथ साथ कितना उनका कट ऑफ पर उनका एडमिशन हो जा रहा है, मतलब स्टार्टिंग की कट ऑफ कितनी रही, लास्ट आपकी कट ऑफ कितनी गई, इन सबको कैलकुलेट करने के बाद ये जो पूरा SAFE SCORE है ये बनाया गया है। मतलब इसको आप मतलब कि यहाँ पर इसको मान टारगेट अपना TARGET score लेके चल सकते हो। और CUET UG 2025 में आप BHU, DU, JNU और भी जो टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पर ईजिली एडमिशन ले सकते हो। काफ़ी काफ़ी स्टूडेंट्स का लास्ट ईयर मतलब कि मैंने जो उनको गाइड किया है, मैंने जो हेल्प किया उनकी प्रिपरेशन में और साथ साथ उनको काउंसलिंग में, काफ़ी आज thousand plus students in Delhi University, BHU और जेएनयू में भी कुछ मतलब कि काफ़ी स्टूडेंट्स वहाँ पर उनका एडमिशन कंफर्म हुआ है। आज भी वो मेरे से कांटेक्ट में, काफ़ी अच्छा लगता है जब उनसे बात होती है। तो ऐसी मैं चाहूँगा कि आप भी मतलब अपना CUET UG की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करें और 2025 में भी आपका जो ड्रीम कॉलेज है और आपका जो ड्रीम कोर्स है उसमें आपका एडमिशन हो। चलो बीकॉम की बात करते हैं तो बीकॉम की जो कट ऑफ है वो सिक्स फिफ्टी में से बनती है। और बाकी एक मैं वीडियो आपको सजेस्ट करूँगा कि BHU, JNU और मतलब जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर मैंने सब्जेक्ट सिलेक्शन आपको कैसे करना है, CUET UG में आपको कौन से सब्जेक्ट का टेस्ट देना होगा ताकि आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हो, तो उसकी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, वो आप जरूर चेकआउट कर लेना। बीकॉम के लिए आपका आपका कैंपस वाइज आपका ये सब कैटेगरी वाइज ये स्कोर आ जाता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और इतना मिनिमम आप अपना क्या करके चलना, TARGET करके चलना, अपना जो मॉक टेस्ट दोगे, अपनी जो प्रिपरेशन करोगे, इतना मिनिमम आपको रखना है। बाकी तो मैक्सिमम आप अपना 99 परसेंटाइल और मतलब टॉप लेके चलना है। बीएससी मैथ्स अगर आप बात करोगे तो 600 में से आपका आ, मतलब कि काउंट होता है और आप ये दो कैंपसेस आपको जो मैथ के जो कोर्सेज है वो प्रोवाइड करते हैं और कैटेगरी वाइज आपको मिनिमम इतना स्कोर करके चलना होगा। आगे हम बात करते हैं जो बीएससी जो ऑनर्स ऑनर्स आता है बायो, वो 600 मार्क्स का आपका आता है। एफएमसी और एफएमबी में आपका ये कोर्सेज अवेलेबल हैं और मिनिमम आपको इतना स्कोर करके चलना होगा। मतलब ये SAFE SCORE आता है, ये कट ऑफ्स नहीं है, ये बेसिकली SAFE SCORE है। अगर आप इतना स्कोर लेके आते हो तो इससे इससे प्लस आप इसको ये सब प्लस में आप रखना, प्लस अगर लेके आते हो तो आपके एडमिशन के काफ़ी हाई चांस रहेंगे। ऐसी अगर हम बीए एलएलबी की बात करें, 650 में से आपकी TARGET मतलब कि कट ऑफ बनती है और U R, E W S, O B C, S C, S T में से आपका मतलब इतना TARGET score आपका होना चाहिए। ये सब कुछ आपका आ जाता है फोर Delhi University, JNU and BHU. Hope करता हूँ आपकी सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। बाकी अगर आपको कोई डाउट आता है इन टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी CUET UG 2025 से, उसका EXAM PATTERN, उसकी PREPARATION STRATEGY, इंग्लिश ग्रामर के लिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के लिए जो सब हेल्पफुल वीडियोज़ हैं वो आपके लिए चैनल पर अपलोडेड है। सभी चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आप प्लेलिस्ट सेक्शन में मैंने अच्छे से प्लेलिस्ट बना रखी है, उनको भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी डिस्क्रिप्शन में जो हेल्पफुल बुक्स हैं उनका भी आपको लिंक मिल जाएगा, वो बुक आप ज़रूर बाय कर लेना। और जो बेस्ट बुक्स हैं उनकी भी मैंने यहाँ पर लिंक आपको प्रोवाइड कर रखा है, वो बुक आप बाय करके उनकी अपनी जो PREPARATION है वो जल्द से जल्द स्टार्ट कर दो, क्योंकि अभी आपके पास सिक्स मंथ्स का टाइम है। अगर आप अभी से भी स्टार्ट करोगे तो आप मतलब कि फुल मार्क्स भी यहाँ पर क्या कर सकते हो, ईजिली स्कोर कर सकते हो। बाकी कैसे करना है, सब कुछ कैसे रहता है, उन सब चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आप मेरे से वन ऑन बात करना चाहते हो related to college admission, career advice, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, एजुकेशन फील्ड से रिलेटेड या आपकी कोई और डाउट आता है तो आप मेरे से वन ऑन वन भी बात कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म का आपको लिंक मिल जाएगा, वो फिल करने के बाद आप मेरे से व्हाट्सएप पर मतलब कि वीडियो कॉल के थ्रू कॉल पर आप मेरे से बात कर सकते हो। तो ये सब कुछ आपका जाता है related to this video. Hope करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगे तो उसको लाइक जरूर कर देना एंड यस, जाते वक्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट किसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।